हलो दोस्तों नमस्कार वेलकम बैक माई यूटूब चैनल तो मैं आज आपको दिखाने जा रहा हूं हमारा मुगासा का स्कूल जहां पर मैं बच्चों को पढ़ाने आता था पहले अभी तो नहीं आ रहा हूं क्योंकि कोरोना की बज़े से ला इस्कूल बंद है क्यों बैटा तो अभी आदेस आया है कि स्कूल में जो भी गेस्ट फेकल्टी उन्हें बापिस बुलाया जाए क्योंकि टीचर नहीं है तो रखना ही पड़ेगा तो आदेस के अनुसार आज में स्कूल आया था देखते क्या है क्या नहीं है तो अभी सर बेटे अंदर तो मैंने सोचा अ है और श्कूल के पास-पास कैसा महोल है क्या है तो यह देखिए दोस्तों बहुती सानलार नजा रहा है प्रकरती अपना विक्रत रूप दारण कर रखा है अभी बारिश का मोसा में तो सब हरा भरा हुआ है यह देखिए दोस्तों पास में एक चोटा सा तलाओ है जो भरा रहता है और यह गर्मियों में काम आता है मवेशियों के लिए और पानी के कोई सोर्स नहीं है जादा है यह यह रहा है और स्कूल गाओं के ज़स्ट बगल में ही है तो बच्चों को भी आने में परिशानी नहीं होती है यह देखिए दोस्तो स्कूल का नजारा और चोटा सा ग्राउंड है पीछे इसमें हम गर्मियों में बच्चों को पढ़ाते थे और यह पास में ही माता जी है जहां पर तिवारों पर पूजा होती है दसेरे पर और इसके जस्ट ऊपर एक रास्ता गया है इस रास्ते पर जंगल की और जाता है यहां से लोग जो भी पेदल जाते हैं ना काम केड़ा वगेरा के लिए उसका रस्ता यहीं से जाता है तो बहुत ही सांदार ने जा रहा है बहुत गना जंगल है और प्रकर्ति ने अपना मनमोक रूप धारण कर रहा है पूरा एरिया है चारो तरब जंगल से गिरा हुआ है बहुत ही अच्छा इंवारमेंट है प्रकर्ति की खुस्बूफ बच्चों में एक एनर्जी बूस्टर का काम करती है तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हुआ अगर अच्छा लगा है तो लाइक करिए सेर करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए और बने रही है नेक्स्ट वीडियो के लिए बहुत जल्दी मैं आपके सामने एक नया वीडियो लेके आऊंगा जो कापी इंट्रेस्टिंग होगा और मैं अपना उसमें अपना जो गाउं का डेम है वो पूरा सोब करूंगा थैं